डियर फ्रेंड्स, आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। यदि आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हमारे द्वारा दी जाने वाली नए नए वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। फ्रेंड्स, यदि हम बात करें तो आज हम डिस्कस करेंगे पार्ट ए से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन जो कि आपके नवंबर 2020 के अंदर पूछे गए थे और यहाँ पे जो हम सोल्यूशन करेंगे वो आपके लिए इजी टू अंडरस्टैंड होगा। ओके, तो यहाँ पे जो है पार्ट ए की बात कर लेते हैं और पार्ट ए में वही क्वेश्चन हम सोल्व करेंगे जो आपके इजी क्वेश्चन होते हैं। आपका काम टफ क्वेश्चन को पकड़ना बिल्कुल भी नहीं है। आपका काम है जो इजी क्वेश्चन है उसको पहले सर्च कीजिए, सर्च करने के बाद उस पर वर्क कीजिए, वर्क करने के बाद उसका सोल्यूशन फाइंड आउट कीजिए। ठीक, जो आंसर आता है वही आपका क्या करना है, ऑप्शन के अंदर फिल करना है। देखिए ये जो क्वेश्चन है अच्छा क्वेश्चन है, क्या है, अच्छा क्वेश्चन है। रीडिंग देते हैं। A seven meter long tube having inner diameter of 2 centimeter is filled with water. The water is then poured into a cylindrical bucket having inner base area of 200 centimeter square. What will be the approximate height in centimeter of water in the bucket? Option first 22, option second 44, option third 9 and option fourth is a 11. अब यहाँ पे क्वेश्चन ये कहता है कि यहाँ पे एक क्या है, लॉन्ग ट्यूब है और ट्यूब को हम किसकी तरह से ट्रीट करेंगे, ट्यूब्स ट्रीट एज सिलेंडर। क्या है, सिलेंडर। अब यहाँ पे जो है ये सेवन मीटर है और ये जो है सेंटीमीटर है और लास्ट में जो ये दिया गया है इसको आपको बताना किसमें है, इन सेंटीमीटर में आपको आंसर देना है। ठीक है, तो यहाँ पे ये क्या चीज़ दी गई है, ये डायमीटर दिया गया है, मतलब यहाँ पे सिलेंडर के अंदर जो है आपको क्या होता है, पाई आर स्क्वायर। यदि हम इसके एरिया की बात करें तो ये कितना एरिया ले रहा है, पाई आर स्क्वायर एच। क्या है ये जो इसका ट्यूब का एरिया होगा ये हमारा हो जाएगा पाई आर स्क्वायर एच और पाई की वैल्यू ट्वेंटी टू बाई सेवन और आर यहाँ से रेडियस कितना हो जाएगी, वन सेंटीमीटर स्क्वायर। और यहाँ पे जो है डायमेंशन का भी ख्याल रखिए और ये जो है एच और ये जो लॉन्ग बता रहा है मतलब ये हाइट को डिनोट कर रहा है, तो ये क्या है सेवन मीटर और मीटर को सेंटीमीटर में कन्वर्ट करेंगे तो ये हो जाएगा इंटू हंड्रेड सेंटीमीटर। ठीक, तो यहाँ पे सेवन से सेवन क्या हो जाएगा, कैंसल आउट हो जाएगा, ट्वेंटी टू हंड्रेड सेंटीमीटर क्यूब। ठीक, इसका जो है एरिया कितना है? 2200 सेंटीमीटर क्यूब। अब यहाँ पे क्या कहा जाता है? अब कहा जाता है the water is then poured into a cylindrical bucket. जो वाटर है वो सिलेंड्रिकल बकेट में जो है डाली जाती है। फिर इसके बाद क्या होता है, उसका जो इनर बेस एरिया है, उसका जो बकेट का इनर बेस एरिया है वो कितना है? 200 सेंटीमीटर स्क्वायर है। What will be the approximate height, height आपको बतानी है। दैट मीन्स यदि हम इसके एरिया से इसके एरिया में क्या कर दें, डिवाइड कर दें, तो जो हमें हाइट है वो अप्रोक्सीमेट हाइट हमें मिल जाएगी। दैट मीन्स यहाँ से जो है क्या हो जाएगा, the approximate height of the water in the bucket is equals to area of the tube upon area of the cylindrical bucket जिसके अंदर ये पानी डाला गया है। तो ये हो जाएगा 2200 centimetre cube upon 200 centimetre square. 2 centimetre square से ये कैंसिल आउट, एक सेंटीमीटर बचेगा और डबल जीरो से डबल जीरो कैंसिल आउट हो जाएगा और इसको डिवाइड करेंगे तो 11 सेंटीमीटर अप्रोक्सीमेट, क्या है, अप्रोक्सीमेट 11 सेंटीमीटर आएगा। और यहाँ से आपका कौन सा ऑप्शन ट्रू हो जाएगा बताइए? ऑप्शन फोर्थ ट्रू हो जाएगा। और कुछ स्टूडेंट्स ने इसको डायमीटर को चेंज नहीं किया, चेंज नहीं किया, दैट मीन्स इसको 2 सेंटीमीटर ही सपोज किया और इसको जो है टू टू जा फोर किया और यहाँ से जो है ये आ गया 88 और 88 आ गया, तो यहाँ से 88 आने की वजह से तो इसका आंसर 44 आ गया जो कि रॉन्ग हो गया। तो जल्दबाजी मत कीजिए, जरा ठहर जाइए, डायमीटर है और डायमीटर का हाफ क्या होता है, रेडियस होता है, ठीक है। इतना तो कॉन्फिडेंस होना ही चाहिए। एरिया हर एक चीज़ का आपको निकालना कि किसका क्या एरिया होता है, सिर्फ ये फार्मूला निकाल लीजिए। फिर इसके बाद ट्रायंगल का, स्पेशली सिलेंडर का, पैरेललोग्राम का, इन सब का, रोम्बस का, मतलब जितने भी आपके ट्रिग्नोमेट्रिकल फिगर है उनकी जो है एक बार आप क्या कर लीजिए, एरिया देख लीजिए कि किसका क्या एरिया होता है, सिर्फ वो निकाल लीजिए। और यहाँ से यदि हम बात करें तो टू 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 से लेकर के चार क्वेश्चन, मतलब दो से चार क्वेश्चन, मिनिमम दो और मैक्सिमम चार क्वेश्चन यहाँ से पूछे जाते हैं, ठीक है। तो आपकी मर्जी है, यदि आप करना चाहते हैं तो इजी क्वेश्चन है। कितना टाइम लगा, हमें तो कुछ भी टाइम नहीं लगा, सिर्फ आपको समझाने की वजह से हमने इतना टाइम ले लिया, नहीं तो हमें क्या होता, सिर्फ ये कैलकुलेट करने की ज़रूरत होती, बस जस्ट क्या करते, इससे डिवाइड कर देते, और डिवाइड तो हम हवा हवाई में कर देते क्योंकि टू था और ट्वेंटी टू था, हमें पता चल चुका कि अलेवन ही आएगा इसका आंसर, और सेंटीमीटर में पूछा है तो थोड़ा सा हमने आपको समझाने के लिए इस तरीके से वर्क कर दिया है, ठीक।
पार्ट ए के क्वेश्चन ऐसे ही होते हैं, बस थोड़ा सा इधर उधर करेंगे तो आपका आंसर हो जाएगा, और इधर उधर करने के लिए भी दिमाग होना चाहिए, ठीक है। और ऐसे ही इधर उधर नहीं होता है, वो फार्मूले पे चलते हैं। क्या है, फार्मूले पे चलते हैं। तो उसके लिए जो है आपको क्या है, जो हमने बताया है पार्ट ए से रिलेटेड हमने वीडियो भी बनाना स्टार्ट किया है, काफ़ी सारे वीडियोस आपको मिल जाएंगे पार्ट ए से रिलेटेड, जहां से ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं। और फिलहाल के लिए ये जो है नवंबर 2000 जो है 20 का क्वेश्चन है। क्या है, नवंबर 2020 का क्वेश्चन है। ओके, पार्ट ए का है। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, और ये क्वेश्चन जो है हम वही क्वेश्चन सॉल्व करवा रहे हैं जो बिल्कुल इजी है। आप ये कभी मत कहिएगा कि मैम जो इजी क्वेश्चन होते हैं उन्हीं को आप सॉल्व करवाते हैं, हम आपको इजी वे में बताने की कोशिश करते हैं, ठीक है। बाकी हम टफ मेथड भी आपको बता सकते हैं, लेकिन उस टफ मेथड का क्या फ़ायदा जब आप उसको वर्क ना कर पाएँ, एग्जाम के अंदर वो आपका टाइम कंज्यूम करे। सिर्फ आपको उसी पे फोकस करना चाहिए जो आपका कम टाइम ले और आपका क्वेश्चन जो है सॉल्व भी हो जाए, आपको नंबर भी मिल जाए, तो कितनी अच्छी बात है, बताइए। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं, और ये क्वेश्चन जो है आपका बिल्कुल इजी क्वेश्चन ही है, ठीक है। देखते हैं, क्वेश्चन ये है कि water is being filled in a cone from the top at a constant volumetric rate, the rate of increase of the height of the water column. Option number first दिया गया है is linearly dependent on time. Option number second depends on the apex angle of the cone. Option third increase as cube root of the volumetric rate. Option number fourth कहता है increases as square root. Third में कहता है कि क्यूब रूट से उसका जो वॉल्यूमेट्रिक रेट है वो इंक्रीज करेगा। ऑप्शन नंबर फोर्थ में कहता है कि जो है उसका जो वॉल्यूमेट्रिक रेट है वो स्क्वायर रूट से इंक्रीज होगा। अब हम क्वेश्चन को यहाँ पे रिप्रेजेंट कर देते हैं, ठीक है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमने रिप्रेजेंट कर दिया है। अब यहाँ पे कोन की बात कर लेते हैं, तो कोन जो है आपका इसी टाइप से बनेगा, that means वो जो है थोड़ा इस टाइप से हो जाएगा। ओके, ठीक है, और इसको भी हम कर देते हैं रफ। ओके, ये हमारा जो है कोन का फिगर रहा। अब यहाँ पे क्या है, क्या किया जाता है, वाटर फिल किया जाता है। क्या है, इसके अंदर वाटर की फिलिंग हो रही है, और इसका जो वाटर फिल हो रहा है कांस्टेंट स्पीड से, क्या है, कांस्टेंट वॉल्यूमेट्रिक रेट से, स्पीड नहीं है, कांस्टेंट जो है वॉल्यूमेट्रिक रेट से, मतलब जितना वॉल्यूम का गिर रहा है वो लगातार गिरता ही रहेगा, ठीक।
जिस भी रेशियो से, तो यहाँ पे स्टार्टिंग में आएगा तो जल्दी कवर अप हो जाएगा, जल्दी कवर अप हो जाएगा। लेकिन जैसे जैसे इसका जो ये तल है वाटर का वो इंक्रीज रहेगा, और यहाँ पे जो है पहले तो जल्दी इंक्रीज होगा क्योंकि यहाँ पे जो है इसका वॉल्यूम कितना है, कम है, और जैसे जैसे ऊपर की तरफ जा रहे हैं वॉल्यूम जो है इंक्रीज हो रहा है। इसका मतलब ये क्या है, ये ना तो क्यूब रूट से ना ही स्क्वायर रूट से इंक्रीज हो रहा है, और ना ही ये जो है किसी कांस्टेंट स्पीड से, सॉरी ये कह रहा है कि लीनियरली डिपेंडेंट है टाइम पे। क्या ये टाइम के अकॉर्डिंग इंक्रीज होगा? नहीं, जिस भी रेट से ये गिर रहा है और उसके रेट से पहले तो ये जल्दी से इंक्रीज होगा, फिर इसके बाद कम कम इंक्रीज होगा। मतलब ये हुआ कि क्योंकि यहाँ पे इसका जो तल है, तल तो इसका क्या है, नुकीला है ना, नुकीला है और यहाँ पे फैलता हुआ जा रहा है। इसका मतलब पहले यहाँ पे जल्दी से दिखाई देगा कि हाँ पानी जो है इतना ज़्यादा चढ़ गया, इतना ज़्यादा इसकी हाइट हो गई वाटर की। फिर इसके बाद स्टार्टिंग में इसकी जो हाइट है वो नेग्लिजिबल के अकॉर्डिंग हो जाएगी, जिस तरीके से यहाँ पे इंक्रीज हुई रहेगी। इसका मतलब ये है कि जो इसका वाटर फिल हो रहा है इस कोन के अंदर, वॉल्यूमेट्रिक रेट जो है ना तो इसके क्यूब के रूट से जो है क्यूब रूट से इंक्रीज हो रहा है और ना ही स्क्वायर रूट से इंक्रीज हो रहा है और ना ही ये हमारा टाइम के ऊपर डिपेंड कर रहा है। मतलब तीन चीज़ें तो हमने फेल कर दी, और तीन चीज़ें जब हमने फेल की, इसका मतलब ये क्या है, ये हमारा एपेक्स एंगल पे क्या कर रहा है, डिपेंड कर रहा है। क्या है, ये हमारा जो है कोन के एपेक्स एंगल पे डिपेंड कर रहा है। तो इसके मतलब कौन सा ऑप्शन ट्रू हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सेकंड हमारा ट्रू ऑप्शन हो जाएगा। ओके, ऑप्शन नंबर सेकंड हमारा ट्रू ऑप्शन हो जाएगा, क्योंकि आपको पता है कि जब ये कांस्टेंट स्पीड से, कांस्टेंट वॉल्यूम से ये जो है इसके अंदर वाटर की फिलिंग हो रही है, ना तो ये क्यूब रूट से इंक्रीज हो रहा है, ना ही स्क्वायर रूट से इंक्रीज हो रहा है, और ना ही ये जो है हमारा टाइम के ऊपर डिपेंड कर रहा है। टाइम की दो बात यहाँ पे कहीं पे की नहीं गई है। क्या है, कहीं पे यहाँ पे टाइम की बात तो नहीं की गई है। ठीक है, तो इसका मतलब ये किस पे डिपेंड कर रहा है, एपेक्स एंगल पे डिपेंड कर रहा है। और एपेक्स एंगल किसका है, कौन का एपेक्स एंगल है, तो कौन के एपेक्स एंगल पे डिपेंड करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, और ये भी आपका बिल्कुल इजी क्वेश्चन था। और एक क्वेश्चन जो है और हम डिस्कस करते हैं, इस क्वेश्चन को हमने पहले भी डिस्कस कर दिया है, लेकिन अब जो हम डिस्कस करेंगे बिल्कुल इजी वे में। क्या है, बिल्कुल इजी वे होगा, मतलब इजी टू अंडरस्टैंड होगा। क्या है, इजी टू अंडरस्टैंड होगा इसका जो सोल्यूशन अब रहने वाला है। ठीक है, The sum of first n even numbers, the sum of first n even numbers is, option number first देखिए, option number second, option number third and option number fourth. अब यहाँ पे कहता है divisible by n and divisible by n but not n plus one. ये जो नंबर होगा, सम होगा फर्स्ट एन इवन नंबर्स का, वो हमारा डिविजिबल तो है एन से, लेकिन ये हमारा एन प्लस वन से डिविजिबल नहीं है। ऑप्शन नंबर सेकंड में क्या बोलता है, इसके अंदर जो है कहता है कि एन प्लस वन से तो डिवाइड है लेकिन एन से डिवाइड नहीं है, मतलब इसी का आगे पीछे करके सारे ऑप्शन बनाए गए हैं। ये कहता है divisible by n plus one but not by n. Option number third बोल दीजिए कि सबसे डिविजिबल होगा, इसमें बोल दीजिए neither n plus one nor n, ठीक है। तो ये कहता है divisible by both n and n plus one. Option number fourth कहता है neither divisible by n and n plus one. Okay, सबसे पहले sum of first n numbers देख लीजिए। ये क्या होता है, n into n plus one by two, क्या है, n into n plus one by two. तो यहाँ पे जो है एन क्या है, इवन है, क्या है यहाँ पे एन जो है हमारा इवन नंबर है, और इसका जो है फर्स्ट एन इवन नंबर का सम देखना है, ठीक। तो यहाँ पे जो है ये नंबर है, और यहाँ पे जो है यदि हम बात करें, क्या है, यदि हम बात करें तो इसका बाई टू इसके पास इवन नंबर होगा और इतने का बाई टू इसके पास ओड नंबर होगा। ये तो कंफर्म है, क्या है, ये बातें तो कंफर्म है, ठीक है। तो इसका मतलब जो है n into n plus one by two into two, इसका हाफ, ये क्या होगा इसके पास इवन नंबर, और n into n plus one by two into two, इतने तो इसके पास क्या होंगे, odd number. Sum of first n numbers वो कितना होता है, ये बाय फार्मूला, और इसका हाफ क्या है, इसके पास इवन नंबर होंगे और इसका हाफ इसके पास ओड नंबर होगा, ठीक।
अब इसका मतलब देखिए, चाहे वो ऑड नंबर पूछता चाहे वो इवन नंबर पूछा है, कोई दिक्कत नहीं है। फिलहाल के लिए यहाँ पे पूछा क्या गया है, इवन नंबर। अब यहाँ पे इवन नंबर है और इसको यदि हम देखें तो ये हमारा जो नंबर है एन से भी डिविजिबल है और एन प्लस वन से भी डिविजिबल है। तो इसका मतलब ऑप्शन नंबर फर्स्ट कहता है divisible by n but not by n plus one. तो इसका मतलब जो है ये कहता है कि एन से तो डिवाइड होता है लेकिन एन प्लस वन से डिवाइड वो नंबर नहीं होता, जो कि रॉन्ग स्टेटमेंट दी गई है। Option number first cancel out. Divisible by n plus one but not by n, तो ये ऑप्शन भी हमारा कैसा है, एन से भी डिवाइड हो रहा है, एन प्लस वन से भी डिवाइड हो रहा है, और आप कैसी बातें बोल रहे हो कि divisible by n plus one but not by n, तो ये भी हो जाएगा wrong. Divisible by both n and n plus one, तो हाँ ठीक है, ये जो हमने लिया है ये हमारा divisible by both n and n plus one, और ये कहता है neither divisible by n and n plus one, तो ये हो जाएगा रॉन्ग। क्या है, ये हो जाएगा रॉन्ग। ठीक है, कोई भी नंबर है, क्या है, जितने भी नंबर का सम है, जितना उसके पास इवन नंबर होगा उतना ही उसके पास ऑड नंबर होगा, और टोटल यदि हम सम कर दें तो वो नंबर हो जाना चाहिए। तो इसका मतलब यहाँ पे बाई फोर है, यहाँ पे भी बाई फोर है, इन दोनों का सम करते हैं, क्या यही नंबर आता है? यदि ऐसा है तो हाँ ठीक है, बराबर में इवन और ऑड नंबर रहे होंगे। तो यहाँ पे जो है n into n plus one by four plus n into n plus one by four, और यहाँ पे जो है n into n plus one common ले लेते हैं बाई फोर, और ये हो जाएगा वन प्लस वन, ये हो जाएगा टू, टू टू जा फोर, ये नंबर तो आ गया जो सम आ रहा था। मतलब इसमें जो है इनका बाई टू इवन नंबर इसके अंदर रहेगा और इसका बाई टू ऑड नंबर इसके अंदर प्रेजेंट है, तभी तो इसका जो सम है वो कितना आया है, ये आया है। ठीक, एक मेथड तो ये रहा जो कि इजी टू अंडरस्टैंड है। दूसरा मेथड आपका बाय एग्जाम्पल है। बाय एग्जाम्पल से हो सकता है कि कुछ आपका इसको सेटिस्फाई कर दे, कुछ आपका इसको सेटिस्फाई कर दे और दुविधा भी आपके अंदर क्रिएट कर दे। ठीक, तो ये आपके लिए इजी सोल्यूशन रहा। क्या है, इजी सोल्यूशन रहा, बिल्कुल इजी क्वेश्चन। जिसके भी माइंड में ये इवन और ओड नंबर की कंडीशन आ गई उसका समझ लो क्वेश्चन हो गया, उसका टू मार्क मिल गया। और यहाँ पे जो है क्वेश्चन को सोल्व भी नहीं करना चाहिए था, सोल्व भी नहीं करना चाहिए था। और इसका मतलब यहाँ पे ये बाई फोर है तो इसका सम करी तो हमने इसको मिल गया। और यहाँ पे जो है clearly n into n plus one तो है ही, मतलब एन से भी डिविजिबल है और एन प्लस वन से भी डिवाइड किया जा सकता है, तो ये बोथ हो जाएगा। तो ये थर्ड ऑप्शन तो ट्रू रहा। That means जितनी ज़्यादा आप प्रैक्टिस करेंगे और जितने टाइम से आप प्रैक्टिस कर रहे हैं उसका बेनिफिट आपको मिलेगा। ऐसी बात नहीं है कि नहीं मिलेगा, आपको बेनिफिट मिलेगा। ठीक है, बस आप पेशेंस रखे रहिए, सफलता आपको ज़रूर मिलेगी।
और जो आपके डाउट्स हैं, जो कमियां पीछे वाले पेपर में आपकी रह गई हैं, उनको आप दूर करने की भी कोशिश कीजिए। वो दूर कैसे होंगी? जितनी ज़्यादा आप क्या करेंगे, थ्योरेटिकल पोर्शन को रिवाइज करेंगे। That means आपके डाउट्स क्लियर होने चाहिए। डाउट की वजह से आपके जो क्वेश्चन है, कम से कम हम ये बता रहे हैं कि जो है आपके टेन टू फिफ्टीन क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो कि बिल्कुल इजी क्वेश्चन होते हैं और वहाँ से आप आते हैं और आपको जो है ये रियलाइज होता है कि ये क्वेश्चन तो बिल्कुल इजी था, यदि हमने किया होता तो हमारा आंसर ठीक हो गया होता, ठीक है। लेकिन आप जल्दबाजी में उस क्वेश्चन पे मान लीजिए गए तो, लेकिन आपका आंसर रॉन्ग हो गया, ठीक है। रॉन्ग कैसे हो गया? क्योंकि आपके अंदर डाउट्स थे, डाउट की वजह से वो गलत हो गए। यदि डाउट आपके कंफर्म होते तो वो फिफ्टी, फिफ्टीन क्वेश्चन अच्छे से हो जाते और आपको नंबर भी मिल गए होते। जो आपकी कमियां थी, कमियां सिर्फ आपकी यही है कि जो पीछे हो गई उस पर फोकस करने की ज़रूरत नहीं है, जो डाउट्स हैं उनको क्लियर कीजिए। श्योर है कि आपको सक्सेस मिलेगी। डाउट्स सिर्फ आप क्लियर करके रखिए और टाइम को यदि आपको बचाना है तो आप क्या करके रखिए, प्रैक्टिस करके रखिए। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं और फिर इसके बाद जो बचे हुए क्वेश्चन हैं उनको हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। क्वेश्चन कहता है the given data shows the numbers of active and recovered cases. और ये जो क्वेश्चन है कोविड नाइन्टीन से रिलेटेड है, मतलब उसी के बेस पे ये क्वेश्चन बनाया गया था आपके लिए और कुछ लोगों ने सॉल्व भी किया होगा और कुछ लोगों ने स्किप भी कर दिया होगा, लेकिन क्वेश्चन आसान था। क्या है क्वेश्चन की यदि हम बात करें तो क्वेश्चन आपका बिल्कुल आसान था, ठीक है। स्टेटमेंट पढ़ देते हैं, इसके बाद जो यहाँ पे एक ग्राफ बनाया गया है, जो चार्ट है, चार्ट यहाँ पे ड्रा कर देते हैं, फिर ऑप्शन दे देते हैं, ठीक। कहता है the given table shows the number of active and recovered cases of a certain disease, assuming that the linear trend of both continues on which day will recovered cases be twice that of the active cases. मतलब जो रिकवर्ड केस है वो क्या है, एक्टिव केस का टू टाइम है। क्या है, आपको वो दिन बताना है, वो डे बतानी है जहां पे जो आपकी रिकवर्ड केस है वो एक्टिव केस की टू टाइम है, ठीक है। अब यहाँ पे टेबल जो दिया गया है, टेबल की बात कर लेते हैं। टेबल क्या दिया गया है, इसको थोड़ा पहले लिख दें। चलिए यहाँ पे बना देते हैं जो आपका दिया गया है और यहाँ पे अच्छे से ड्रा कर देते हैं, ठीक है।
ये देखिए आपका डे को रिप्रेजेंट करता है, ये आपका एक्टिव केस को रिप्रेजेंट करता है, ये आपका जो है रिकवर्ड केस को। क्या है, इस तरीके से दिया गया। क्या क्या दिया गया है, डे है, एक्टिव केस है, रिकवर्ड केसेस है। अब यहाँ पे जीरो डे पे दिया गया है जीरो वन फोर सेवन और नाइन, ठीक, नाइन है या फिर टेन है, टेन है। अब क्या क्या दिया गया है वो भी देख लेते हैं। ये रहा रिकवर्ड केसेस, कितना रिकवर्ड हो रहा है और चौथे दिन कितना रिकवर्ड हो रहा है। ये रहा, मतलब क्या है, जीरो डे पे मतलब 24 आवर कंप्लीट नहीं हुआ है। क्या है, 24 आवर यदि कंप्लीट हो गया तो वन डे का रिस्पॉन्स देने लगेगा, लेकिन यदि आपका एक सेकंड भी कम है वन डे में तो उस दौरान ये क्या माना जाएगा, जीरो डे। ठीक है, डे जीरो है, एक्टिव केस कितने हैं 990, रिकवर्ड केस कितने हैं 760। ठीक है, अब यहाँ पे डे वन आता है और डे वन पे एक्टिव केस कितने मिलते हैं 1000 और रिकवर्ड केस कितना होती है 800 लोग। मतलब यहाँ पे जो है यदि हम बात करें जैसे कि आपके कोविड नाइन्टीन सिचुएशन में थी, एक्टिव केस कितने होते हैं मान लीजिए पहले दिन 1000 और कितने ठीक होके चले जाते हैं 800। मतलब यहाँ पे जो है इस तरीके से प्रोसेस ये चलता रहता है। वहाँ पे क्या था, वहाँ पे ऑटोमेटिकली इंक्रीज हो रहा था, लेकिन यहाँ पे एक रेशियो में इंक्रीज होगा। ये जो ग्राफ दिया गया है एक रेशियो में इंक्रीज हो रहा है। यदि इसकी बात करें एक्टिव केस किस तरीके से इंक्रीज हो रहे हैं, टेन टेन का इंक्रीज हो रहा है। 990 में यदि हम 10 ऐड करें तो 1000 हो जाएगा। सिमिलरली यदि यहाँ पे 800 में से 760 को हटाएं तो 40 का इंक्रीमेंट हो रहा है। मतलब यहाँ पे इंक्रीमेंट कितने का है, यहाँ पे इंक्रीमेंट 10 का हो रहा है, यहाँ पे इंक्रीमेंट हमारा प्लस फोर्टी। ठीक, ओके, अब यहाँ पे जो है ऑप्शन में दिया गया है कि जो डे है वो 61, ऑप्शन नंबर बी में 62, ऑप्शन नंबर सी में 63, ऑप्शन नंबर डी में 64। और यहाँ पे जो है इसका मतलब जो है क्या किया गया है ऑप्शन में ये बताना है कि जो रिकवर्ड केस है वो हमारा क्या है, टू टाइम है किसका, एक्टिव केस का, किस डे पे क्या है, चाहे वो डे 61 है या फिर वो डे 62 है या फिर वो डे 63 है या फिर वो डे 64 है, किस डे पे जो रिकवर्ड केस है वो टू टाइम है एक्टिव केस की। ठीक है, अब यहाँ पे हम बात करते हैं डे की और यहाँ पे बात करते हैं एक्टिव केस की और यहाँ पे हम बात करते हैं रिकवर्ड केसेस की। ठीक है, देखिए जीरो है, है कि नहीं है, है वन है, फोर है, सेवन है, टेन है। ओके, इसी में जो है हम क्या कर देते हैं, चलिए यहाँ पे पहले टू कर देते हैं, क्या है, टू कर देते हैं, थ्री कर देते हैं, ये फोर कर देते हैं। इसी सीक्वेंस में हम लास्ट में चले जाते हैं, डैश डैश कर देते हैं सब में, और कहाँ पे पहुंच गए, सिक्सटी वन डे पे, सिक्सटी टू डे पे, सिक्सटी थ्री और सिक्सटी फोर। ओके, अब यहाँ पे क्या यूज होने वाला है, एनवा टर्म किसका, अर्थमेटिक प्रोग्रेशन का, एपी सीरीज का एनवा टर्म। और सीरीज के अंदर जो है कितने टर्म्स है, जीरो से लेकर के स्टार्टिंग चल रही है, मतलब यहाँ पे यदि आपको इकसठवां पद निकालना है तो उसमें जीरो एक टर्म और है, मतलब आपको टी सिक्सटी टू निकालने की ज़रूरत है, तब जाके आपका इसका इकसठवां पद होगा, क्योंकि स्टार्टिंग कहाँ से चल रही है, जीरो से। मतलब यहाँ पे टी सिक्सटी वन को निकालने के लिए हमें क्या करना होगा, टी जो है सिक्सटी टू, मतलब ये जो इकसठवें दिन की वैल्यू होगी, मतलब हमें टी सिक्सटी टू निकालना होगा। क्यों? क्योंकि यदि हम जो है सिक्सटी टू निकालेंगे तभी तो यहाँ पे सिक्सटी वन की वैल्यू निकलेगी, क्योंकि वन से लेकर के सिक्सटी वन ये होगा, क्या है, वन से लेकर के सिक्सटी वन ये होगा, और प्लस में यहाँ पे जीरो भी तो ऐड हो रहा है, जीरो भी ऐड हो रहा है। ठीक है, और यदि यहाँ पे हम ऐसा नहीं करते तो हमें यहाँ से चलना होगा, क्या है, हमें यहाँ से चलना होगा। ठीक है, तो ठीक है, देखते हैं। ज़ीरो डे पे एक्टिव केसेस कितने हैं? नाइन नाइन ज़ीरो। रिकवर्ड कितने हो रहे हैं? सेवन सिक्सटी। और यहाँ पे वन थाउज़ेंड है, एट हंड्रेड है, और ये जो है वन ज़ीरो थ्री ज़ीरो है, नाइन, सॉरी गलत हो गया। चलिए टेन का इंक्रीमेंट करना है, one zero ten zero, eight forty, forty का इंक्रीमेंट है यहाँ पे टेन, और ये ten twenty eight eight zero, फिर ये हो जाएगा वन ज़ीरो थ्री ज़ीरो, ये हो जाएगा नाइन ट्वेंटी। देखिए वही लिखा भी गया है, क्या है, फोर्थ डे पे वन ज़ीरो थ्री ज़ीरो और ये नाइन ट्वेंटी, ठीक, समझ पा रहे हैं बात को। अब यहाँ पे सिक्सटी वन है, तो सिक्सटी वन है तो यहाँ से चल दीजिए, क्या है, इसको फर्स्ट टर्म ले लीजिए और यहाँ पे टी सिक्सटी वन निकालना है तो इसको भूल जाइए, क्या है, इस पार्ट को भूल जाइए। तो ये कितना हो जाएगा, A plus N minus one, तो ये हो जाएगा सिक्सटी वन, तो ये हो जाएगा सिक्सटी, और डी की यदि हम बात करें तो टेन है, तो ये कितना हो जाएगा one zero zero plus six double zero, तो ये हो जाएगा sixteen, one thousand six hundred, क्या है वन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड। ओके, ये हो गया काम। अब यहाँ पे बात करते हैं रिकवर्ड केसेस में, इसके अंदर जो है फिर से इसको छुपाते हैं और वन से लेकर के सिक्सटी वन तक जाते हैं, तो ये क्या हो जाएगा eight hundred A plus N minus one, ये सिक्सटी हो जाएगा, और डी की वैल्यू कितना है यहाँ पे फोर्टी है, तो ये हो जाएगा एट हंड्रेड प्लस, तो ये हो जाएगा zero zero twelve two one three thirty two double zero, ठीक। अब यहाँ पे इंक्रीमेंट यहाँ तक पहुँच गए, that means हमने जो है अपना एम क्लियर कर लिया। अब यहाँ पे टेन से फिर से इंक्रीमेंट करते हैं तो one six ten जी वन जीरो, तो ये कितना हो जाएगा one six two zero one six three zero, मतलब टेन टेन का तो इंक्रीमेंट हो रहा है, ठीक। अब यहाँ पे फोर्टी ऐड करना है तो थ्री टू फोर जीरो और ये three two four four eight zero, तो ये हो जाएगा three three eight four twelve two one three, और ये हो गया। अब यहाँ पे ये देखना है कि जो रिकवर्ड केस है, रिकवर्ड केस ये रहा, और एक्टिव केस कितना है ऊपर वाला है, और किसको हम टू टाइम कर दें कि रिकवर्ड केस हो जाए। यदि हम sixty hundred multiply by two कर दें तो आ जाता है थर्टी टू हंड्रेड, मतलब सिक्सटी वन डे पे जो रिकवर्ड केस है वो किसके इक्वल है, टू टाइम्स है एक्टिव केस की।
ठीक है, तो इसका मतलब जो है ऑप्शन ए ही ट्रू रहेगा और बी सी डी मतलब 62 डे पे, 63 डे पे और 64 डे पे। यदि इसका आप क्या करते हैं, इसको टू टाइम करेंगे तो यहाँ पे जो है जीरो टू वन जा टू और ये क्या है फोर है, मतलब गलत। और यहाँ पे जो है टू से मल्टीप्लाई कर देते हैं तो फोर है और यहाँ पे क्या है एट है, मतलब यहीं से कैंसिल आउट हो गया। टू थ्री जाए यहाँ पे सिक्स हो जाएगा और ये जो है टू है, सिक्स टू के इक्वल हो नहीं सकता। आगे कैलकुलेशन करने की आपको ज़रूरत भी नहीं है, इसके आगे टू से मल्टीप्लाई करने की ज़रूरत भी नहीं है, क्योंकि जब यहाँ पे लास्ट के दूसरे नंबर से ही कैंसिल मिल रहा है, इक्वल नहीं मिल रहा है, तो कैसे इक्वल हो जाएगा बताइए। तो यहाँ से जो है क्लियरली आपका जो ऑप्शन नंबर ए है ये ट्रू रहा, बी सी डी आपके रॉन्ग ऑप्शन रहे। सिर्फ आपको यहाँ पे क्या यूज करने की ज़रूरत थी और यूज करने के बाद यहाँ पे जस्ट आपको 61 डे पे आना चाहिए था। 61 डे पे जैसे ही आप आते तुरंत आपको आंसर मिल जाता। ठीक है, एक ही ऑप्शन ट्रू रहता। जब एक मिल गया तो आगे आपको वर्क भी करने की ज़रूरत नहीं थी, सिर्फ यहाँ पे हमने आपको दिखाने के लिए ये सारी चीज़ें की है। ठीक है, अदरवाइज इसका कोई भी बेनिफिट नहीं है। जब एक ऑप्शन आपका ट्रू हो गया तो ये बाकी तीन को तो क्या होना होगा, रॉन्ग होना होगा। ठीक है, बाकी जो बचे हुए क्वेश्चन है जो कि इजी भी है उनको हम इस वीडियो लेक्चर के अंदर कवर नहीं कर पा रहे हैं, उनको हम नेक्स्ट वीडियो लेक्चर के अंदर पूरी तरीके से कवर करने की कोशिश करेंगे। ठीक है, फिलहाल के लिए इस वीडियो में आपके चार ही क्वेश्चन डाले गए हैं, नेक्स्ट वीडियो में आपको आगे के क्वेश्चन डिस्कस किए जाएंगे। ओके।